हूरों की वो हूर, आंखों में उसकी नूर, मोहब्बत का था दस्तूर, चढ़ा उस पर इश्क का फितूर। तो इस हफ्ते की weekend special story में हम लेकर आए हैं आपके लिए जेनिफर विंगेट के इश्क के फसाने। जेनिफर ने अपने करियर की शुरुआत बड़ी कम उम्र में की। कम उम्र में ही उन्हें लोगों का प्यार मिला। सीरियल कसौटी जिंदगी की, कुसुम जैसे शो से उन्होंने अपनी पहचान बनाई। सीरियल कसौटी जिंदगी में उनके ऑपोजिट करण सिंह ग्रोवर थे। शो के दौरान दोनों की मुलाकात पहली बार हुई। मुलाकात पहचान में बदली और फिर धीरे धीरे दोनों दोस्त बने। जेनिफर के करियर का टर्निंग पॉइंट रहा सीरियल दिल मिल गए। शो में जेनिफर ने सुकृति कांडपाल को रिप्लेस किया था। मेन लीड में थे करण सिंह ग्रोवर, जो अपनी वाइफ श्रद्धा निगम से डाइवोर्स ले चुके थे। पब्लिक में करण की इमेज कुछ खास नहीं थी। कई सारी एक्ट्रेसेस से उनकी लिंकअप की खबरें थी। करण और जेनिफर दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे, पर दिल मिल गए के सेट पे दोनों ज्यादा वक्त साथ गुजारने लगे और इनके बीच नजदीकियां बढ़ने लगीं। मीडिया में ऐसी खबरें भी आने लगीं कि दोनों रिलेशनशिप में हैं और फिर अचानक क्रिश्चियन रिचुअल से सीक्रेटली दोनों ने शादी कर ली और अपने प्यार को किया ऑफिशियल। जी हाँ, करण और जेनिफर दोनों शादी के बंधन में बंध गए थे। इंटरनेट पर इनके पिक्चर्स काफी वायरल हुए थे। ये खबर बहुत ही बड़ा सरप्राइज थी उनके फैंस के लिए। लोग जितने शौक हुए उतने ही ज्यादा सरप्राइज। हाथों में हाथ डाल के कई सारे इवेंट्स में नजर आना, रोमांटिक इंटरव्यू देना। मीडिया में ये खबर भी थी कि जेनिफर करण की डाइट प्लान का पूरा ख्याल रख रही थी और उनके लिए अपने हाथों से टिफिन में डाइट फूड भी देती थी। इनका रिश्ता मानो जैसे परफेक्ट कपल की परफेक्ट लव स्टोरी। पर फिर इनके रिश्ते को लगी बुरी नजर। दोनों के बीच तनाव की खबरें आने लगीं और इनकी शादी की तरह इनके डिवोर्स ने भी सभी को शॉक कर दिया था। जी हाँ, वो कपल जो अपने फैंस को दे रहे थे रिलेशनशिप गोल्स, उन्होंने अपने लव का किया दी एंड। दोनों का ब्रेकअप क्यों हुआ ये कोई नहीं जानता, न ही दोनों में से किसी ने भी मीडिया में आकर कोई बयान दिया। बस दोनों अपनी अपनी जिंदगी में मशरूफ हो गए। करण ने बिपाशा के साथ शादी कर ली और अब वो जल्दी पापा बनने वाले हैं। जेनिफर ने अपना सारा फोकस अपने करियर को दिया और सुपरहिट शो बेहद के बाद बेपनाह में वो नजर आई। इस शो में जेनिफर के ऑपोजिट Harshad Chopda थे। शो में ऑन स्क्रीन रोमांस देखकर फैंस को ये लगने लगा कि इनके बीच कुछ खास बॉन्ड है। इवेंट्स और अवार्ड फंक्शन में भी साथ नजर आते। पर एक न्यूज पोर्टल को इंटरव्यू देते हुए जेनिफर ने क्लियर किया कि हर्षद उनके अच्छे दोस्त हैं। वहीं अब जेनिफर ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर अपनी एक्टिंग का हुनर दिखाती हुई नजर आ रही हैं। कोड एम में जेनिफर ने एक आर्मी ऑफिसर का किरदार निभाया। उनके ऑपोजिट शो में तनुज विरवानी थे और फिर जेनिफर और तनुज के लिंकअप की भी खबरें आने लगी। tellymasala के साथ एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जेनिफर ने तनुज के साथ अपने बॉन्ड को लेकर क्या कहा, आप खुद ही सुन लीजिए।
जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं।
केस इतनी सिंपल है नहीं, इसलिए वो अपने एक्स बॉयफ्रेंड के पास आती है, बोलते हैं कि यार Angad, I really want you back to solve the case.
हाँ, नहीं, एक सेकंड एक second. <laughs> Oh no, No.
हाँ, only that, yeah, only business no pleasure. ठीक है, तो उसी बहाने मैं आ जाता हूँ और उसी बहाने मैं शो पे आ चुका हूँ।
<laughs> That is not how it is. Now your version. Yeah, now the real version.
Now, now, no, no.
Now the real version.
See, uh, it is our duty as actors uh, to mislead the audience. ना? नहीं तो अभी सब अभी बता देंगे ना, तो now you'll have to watch the show to either confirm or deny everything.
Crack the code, yeah, exactly.
Yeah, हाँ, कि ये सच है या झूठ है.
ये तो सही. Yeah, ये तो आपको देखना पड़ेगा.
When the when Samar Khan came to me and he told me that um, इस शो पे Jennifer Winget है, सीमा बिस्वास है, रजत कपूर है, तो ये कास्टिंग सुन के ही मुझे अच्छा लगा, right? Because I am like, अगर इन सब ने हाँ कर दी है तो then <laughs> I am in good hands, तो हाँ कर ही दो।
खैर, जेनिफर फिलहाल सिंगल हैं और अपने फैंस को इंस्पायर कर रही हैं। तो कुछ ऐसे रहे जेनिफर के इश्क के फसाने। क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर, बताइए हमें कमेंट बॉक्स में।